तो हैलो फ्रेंड्स तो जैसे मैंने आपको वादा किया था कि अगर आप मुझे अच्छी मोग देंगे प्यार देंगे मेरे वीडियो को लाइक करेंगे शेयर कब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और मेरे सब्सक्राइब्स पर आप जैसे बढ़ाएंगे जैसे आप बढ़ तो आपने मेरे को पिशली वीडियो में पहुँच सारा प्यार दिया उस प्यार की वयर से मैंने आपको वादा किया था कि अगर आप मेरे को प्यार दिया तो मैं आपको स्कंडल पॉइंट क्या माल रोड और जुराणी जांसी पार्क साथ सब एक्सपेंड करूंगा जो आपको पूरा शिमला का रिज वाली साइड को घूमाएं आपको और आपको इंज्वाइद लाएं इरा इलाके का खुबसूरत इलाके का और आप देख सकते हैं यार शिमला का मुसम कितना प्यार है मेरे पीछे देखिए इस तरह से बादल चल रहा है इसमाल रोड में और अगर आप मेरी वीडियो को लाइक पिशली वीडियो में आपने मेरे को सच में बहुत सारा पयार दिया यार मेरे को उमीद नहीं थी और आपने मेरे को 194 व्यूस दिलाए एक दिन में डैस बिग अचीवमेंट फार मी तो मैं आपसे बहुत खुश हूँ तो आपने मुझे जैसे की मह बद्दी है तो मैं अभी अपना फेरज़ा पूरा करूँगा बादा किया है तो निवाना पड़ेगा तो चलो फिर दिखाते हैं अभी आपको रानी जांसी पार्क तो यह है वे आफ रानी जांसी पार्क तो अब हम यहां से एंटर करेंगे इस रानी जांसी पार्क को तो आप यह आपको पीछे का व्यू दिखाते हैं तो यह है जांसी रानी का स्टचू तो इसके नाम पे इस जगा का नाम है जांसी रानी पार्क तो आप यहां से आप व्यू ले सकते हैं पूरे शिमला के मार रोड का राइट इस पैंट से पूरे मार रोड का व्यू ले सकते हैं यहां से तो हेलो गाईस, अभी हम राणी जन्स शेपार को प्रीट करने के बाद अभी हम पहुँके हम लकड बाजर में, तो ये मैं आप सकत Śजार版 को भी हो तो देखो इंजाए करो इस लकड बाजर को इसलिए पूल जाता है कि यहां लकडी का समय मिलता था पराने जमाने वर अभी भी मिलता है अब लकडी का समझे से आप यह देशक्ते लकडी के बरतन शर्द है अंदर आए यह जारा सा कैफे तो आप इस रास्ते को इनजाए की जिए लकड़ बजार के तो अब हम इस आप भी देखिया है माल का भी इस रास्ते करेंगे आप भी दिखिया है मैंसाथ माल का भी इस रास्ते में जा रहे हैं जारे है अब देखा कि अम आपी लकड बजार से शिमला हरीज की तरफ आरजब आप ने देखा मुसम उतना सुहाना था यहां पे थोड़ी दोंदू शुन्त पड़ी हुई है और काफी अच्छा मुसम है वाव यार इस टैम जमू में जो ब्लॉग जमू में तो कितनी गर्मी होती इस टैम यार जो मेरा ब्लॉग देख रहा है वो इस चीज को फील कर पारा होगा कि मैं इस टैम जूँए तो यह है फॉंटेन शिमला का फॉंटेन आप यहां पे लोग नजॉई कर रहे हैं फॉंटेन के पास पिक्चिस पिक्स ले रहे हैं देखो तो दोस्तों आप देख सकते हैं यार शिमला का आज ब्यू कितना तकड़ा है तो बादल आज शिमला के चर्च को टच कर रहे हैं पर आप मुस्म का इंजॉई रही जी कितना तकड़ा मुस्म हो चुगा है यहां पे शिमला में होजानने मेरी है तो दैनमलायो तिला मेरी हाँ कर दो जैन्र चुरायो डाता बेरी मैले जोरी- cुरी नकडेत दुकायते मेरे रोई रोई पपड़े लगाये तैं कजो पोड़ा पाड़ा दिलो मेरा लुपतिया छवा मारी तन्ने थुपाओ कजो छुटेया कजो नैन मलायो तिला मेरिया कजो चैन चुराया आओ जानी मेरिये अब तो छोड़ी अचे बेंडे चली पैतू कजो पोड़ा दिलारे इंजो लाघी रही तू कजो अच्चो टैन आख चैन पुणबतिया अगय अगयों आए डाहए तो हैलो गाइस अभी हम पहुंच चुकी है Uh, ScandalPoint तो इस जिगह को ScandalPoint के नाम से जना जाता है यह चोटा सा तावर है यहाँ पे बिदीजवली लेटी खड़ी है इसको ScandalPoint के नाम से जानते है जान जाता है मतलब जैते आप को आपको देख सकते हैं शिमला का तो मैं अभी आपको दखाने बला हूं शिम्ला का 360 व्यू राइट फ्रम इस फ्रीस तो दोस्तों आप इस प्रेगा से लिख से हैं शिम्ला का 360 व्यू देखो कितना खुब सूरत लग रहा है हमारा शिम्ला चारा है शिम्ला तो अगर आपने कभी 360 व्यू लेना हूँ तो इस पॉइंट पर आ जाओ तो हेलो फ्रेंड्स तो अभी हम पहुंच चुके हैं माल रोड में अब जहां पर मैं जा रहा हूँ इसको बोलते हैं माल रोड जो इससे उपर वाली लेन थी जहां पर हम जहां से होके हम आए उसको हम बोलते हैं रिज तो यह डिफरेंस है माल रोड पे और रिज पे मैक्समि जब नाचा जो जना मेरी लाल जिरी है जब नाचा जो जना मेरी लाल जिरी है जना मुझे प्यार्दू जना मेरी लाल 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 जना मेर